गाइज आज जिस प्रोग्राम के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, इस प्रोग्राम में आपको बहुत ही सिंपल प्रोसेस देखने के लिए मिलेगा। गाइज आप आराम से इस प्रोग्राम के थ्रू New Zealand के जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आराम से New Zealand जाकर के लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो गाइज चलिए देर ना करते हुए मैं डायरेक्टली आप लोगों को अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के जाती हूँ और सबसे पहले ये रिवील करती हूँ कि ये प्रोग्राम कौन सा है और इस प्रोग्राम के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज चलिए चलते हैं।
गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी हम लोग New Zealand इमिग्रेशन के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। गाइज इसी ऑफिशियल वेबसाइट पेज से आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग skilled migrant category resident visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइज आज इसी प्रोग्राम के बारे में बात करना है कि कैसे आप इस visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं और क्या प्रोसेस है। तो गाइज देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि the skilled migrant category resident visa reopened on 9 October 2023 with criteria. ये विथ क्राइटेरिया के साथ गाइज 9 अक्टूबर को रीओपेंड हो चुका है। अब आप इस visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ये सारा कुछ मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर गाइज आपको दिखाने वाली हूँ। आपको इस वाले लिंक पर आ जाना है, skilled migrant category resident visa के अगर आप लिस्ट पे आ जाते हैं डायरेक्टली तो यहाँ पर visa डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल रहा है। Apply for the visa if you are currently work और you have a job offer from a accredited employer. अगर आपके पास एक्रीडिटेड एम्प्लॉयर के तरफ से जॉब ऑफर मिल चुका है या आपको मतलब आप काम कर रहे हो ऐसी कंपनीज में, तो आप इस visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उस कंट्री में जाकर के काम कर सकते हैं। यहाँ पर सबमिट ईओआई करना पड़ेगा आपको, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को अपना सबमिट करना पड़ेगा। लेंथ ऑफ स्टे है गाइज, यहाँ एज रेंज आपको दिखाया जा रहा है कि 55 ईयर एंड अंडर, मतलब अगर आप 55 साल के हैं तो आप इसके लिए एप्लीकेबल हैं, या तो आपको 55 साल के एज से कम होना चाहिए आपका एज। फिर what you need to apply का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, check if you are eligible to apply for this visa and what supporting documents and information you need. यहाँ आइडेंटिटी में देख सकते हैं, यहाँ गाइज यहाँ लिखा है you and anyone else include in your application must provide proof और आइडेंटिटी। आपको कोई प्रूफ और आइडेंटिटी अपना सबमिट करना पड़ेगा। फिर एज आपकी 55 साल से कम होनी चाहिए या 55 साल होना चाहिए। फिर यहाँ हेल्थ में देख सकते हैं लिखा हुआ है you and anyone else include in your application must be in a good health. अगर आपका गुड हेल्थ है तो आप आराम से इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। करेक्टर में देख सकते हैं आपका गुड करेक्टर होना चाहिए, मतलब आपका पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट जो होना चाहिए वो आप सबमिट कर सकते हैं गुड करेक्टर में कि आपका कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। English लैंग्वेज यहाँ पर गाइज आपको यू मस्ट स्पीक है तो आपको आनी ही आनी चाहिए। स्किल जॉब और जॉब ऑफर में देख सकते हैं कि एक्रीडिटेड एम्प्लॉयर की तरफ से आपको कोई जॉब ऑफर मिला हो तो ही आप इस जॉब के लिए आराम से अप्लाई कर सकते हैं New Zealand के लिए, या आप इस वीज़ा के लिए आराम से अप्लाई कर सकते हैं। New Zealand ऑक्यूपेशनल रजिस्ट्रेशन में आप गाइस देख सकते हैं। और एक्रीडेटेड एम्प्लॉयर की अगर बात की जाए तो मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया है कि कैसे आप accredited employer को कांटेक्ट कर सकते हैं, तो आप उस वीडियो को भी गाइस वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं। फिर यहाँ पर ऑक्यूपेशनल रीजन में ये सारा क्वालिफाई पॉइंट्स हो सकता है, अगर आपकी ऑक्यूपेशनल रजिस्ट्रेशन अच्छी है या qualification अच्छी है, registration to quality for points यहाँ पर है। इनकम में गाइज यहाँ पर इनकम देख सकते हैं कि your income your you earn from your job just much मतलब 1.5 time the median wages to the quality for points. अगर आपको जो इसमें पॉइंट्स मांगा जा रहा है, इस पॉइंट्स को अगर आपको क्लियर करना है, उस पॉइंट्स के अकॉर्डिंग अगर 1.5 टाइम अच्छी आपकी सैलरी है इनकम ने, तो आप आराम से उसे क्लियर कर सकते हो। Skilled work experience in New Zealand में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। गाइज आपके जो आप जो उस भी जॉब के लिए अप्लाई करेंगे वो स्किल्ड वर्कर की जॉब होनी चाहिए, accredited employer होने चाहिए, वो आपके रिलेशनशिप विद फैमिली क्या, अगर आप फैमिली को लेकर के जाना चाहते हैं तो फैमिली को इंग्लिश बोलनी आना आना चाहिए, अगर नहीं आ रहा है तो मतलब कि उन्हें प्रॉपर क्लास आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो मतलब ये सारा इनका पूरा प्रोसेस है गाइस। यहाँ पर चेक योर पॉइंट्स देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको देखा देखने के लिए मिल रहा है enough points to be invited to apply. अगर आप you need to six point in a total, आपको टोटल सिक्स पॉइंट चाहिए इस वीज़ा के लिए अप्लाई करने करना है तो। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पॉइंट्स स्किल्स कैटेगरीज में मिल सकता है। क्लेमिंग पॉइंट कि आपको qualification में आपका अच्छे हो या इनकम में अच्छे हो या New Zealand रजिस्ट्रेशन में अच्छे हो, तो इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। स्किल्स वर्क एक्सपीरियंस पर आप क्लिक कर सकते हैं, select the amount of skilled work experience in New Zealand, यहाँ से आप चूज़ कर सकते हो गाइज, यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो और भी आपको ऐसे ही प्रोसेस देखने के लिए मिलेगा, नोट देखने के लिए मिल रहा है। तो गाइज़ इस वीज़ा के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ से आप अपनी अवेलेबिलिटी मतलब कि सूटेबिलिटी चेक कर सकते हैं कि आप इस वीज़ा के लिए कैपेबल हैं कि नहीं, क्या क्या प्रोसेस है, कैसे आप इस वीज़ा के लिए आ, मतलब कि परफेक्ट सूटेबल हैं, ये यहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस दिखाया गया है कि आप में क्या क्या पॉइंट्स होनी चाहिए, क्या क्या आपसे रिक्वायरमेंट्स है। तो गाइज़ आप आराम से इस वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं इसी ऑफिशियल वेबसाइट पेज से।
गाइज जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, आपको इस प्रोग्राम के लिए जल्द से जल्द गाइज अप्लाई कर लेना है। अगर आपको इस प्रोग्राम में कांटेक्ट करना है या अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है तो गाइज आपके पास होना चाहिए New Zealand फॉर्मेट का सीवी और cover letter. तो सबसे पहले अपना New Zealand फॉर्मेट का सीवी और cover letter बनवा के तैयार करवा लीजिए। उसके बाद गाइज आप आराम से इस प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और New Zealand जाकर के लाखों रुपये कमा सकते हैं। गाइज अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.